हेलो फ्रेνस कैसे आप लोग है औच मैं आपको ट्राइजर में बैल्ट लगाना बताऊंगी तो जैसे फ्रेंट्स साइड में जो बेल्ट लगता है उसको कैसे लगाते हैं उसका तरीका आज मैं बताऊंगी तो यह देखिए मैंने आगे का पार्ट तयार कर लिया है यह देखिए उल्टी साइट से यह मैंने जोड लिया है और यह मैंने प्लेट लगा लिया है अब उसके बाद देखना है कि आपका यह कितना रहा है तो हमें यह देखना है कि यहां पर कितना बिल्ट तयार बिल्ट कितना लगाना है तो अभी मुझे 20 इंच तयार बिल्ट चाहिए तो इसके लिए सबसे पहले 20 चोड़ा मैंने बिक्रम ले लिया है बिक्रम लेना है तो सबसे पहले आप ऐसे नाप करके याफी यहां से भी ऐसे रख करके ले सकते हैं इस तरह से कि यहां से मैंने मार्क कर लिया और यहां बिक्रम मैंने काट लिया अभी बिक्रम निकाले के बार अब हमें एक कपड़ा लेना है और उसके उपर रख करके हमें जहां पर इस्टिक हो जाता है वहां पर ऐसे रख करके इस्टिक कर लेना है इस तरह से हम इस पर ले करके और हमें चार इंच ओड़ी पट्टी तयार कर लेनी है इसकी यहां से देखिए हम चार इंच ले लेंगे कटिंग कर लेंगे अब मैं यहां पर आरेन करके इसको इस्टिक कर लोगी बुक्रम को यह मैंने इसको इस्टिक कर लिया है बुक्रम को अब मैं इसको इसके ऊपर ऐसे करके शिलाई लगा लोगी इस तरह से एक सिलाई लगा लूँगी तो यह देखिए मैंने सिलाई मार लिया है अब इसको ऐसे लट लेंगे और यहां हमारा जो लाइनिंग आता है यहां से आता है तो हमें यहां पर थोड़ा बढ़ा कि अब हमें और कटिंग कर लेना है तो देखिए इस तरह से यह बिल्ट हम तयार कर लिए हैं इस तरह से अब हमें इसे जोड़ना है तो यह देखिए इस तरह से यह हमारा जो आगे का बाहर पार्ट है इसको ऐसे लेंगे और यहां से हम ऐसे जोड़ लेगे इस तरह से इसको खोल के जोड़ेंगे आई होप आपको समय आ रहा होगा यह मैंने यह पाट लिया और यहां से इसको ऐसे जोड़ लेंगे उसके बार हमें उसके बार में दिखाती हूं इसको जोड़ लेना है तो फ्रेंट्स अब मैं मस्चीन पर आ गरी हूं और यह देखिए यह वाला लाइन हमें स्टीश कर लेना है तो इसको इतना जोलिया हमेंने अब क्या करेंगे इसको ऐसे पलट के इस तरह से ऐसे करेंगे इस तरह से देखिए फ्रेंट साइड ऐसा आ रहा है या है तो फिरस्व जोड़े के बाद अभी स inert Onके villain के बाद अभी आजाएगा इस तरह से पटेंगे और इस तरह से पर टते है के बाद इस पे हमें सिलाई लगा देने हैं इस िस तरह से और आगे हमारा ऐसा इस तरह से हमारा फिनिशिर्ड आयगा इस तरह से अब मैं इस साइड से अंदर से सिलाई करूंगी तो मैं पूरा सिलाई लगा लेना है कि देखे आगे का बेट त्यार हो गया है इस तरह से बिल्क फिनिशिंग में तयार होता है यह इस तरह से बनाने से आगे का बेट तयार होने के बाद अब हमें पीछे का पार्ट रेडी करना है यह पीछे का पार्ट है इसमें भी हम किछे से कपड़ा जोड़ेंगे जो में अपर साइड year करना है तो हम उसी इसाब से चार इंश कपड़ा हम ले लेंगे तो यह देकिए मैंने पीछे का पार्ट भी वें तयार कर लिए है इस तरह से इस के शीदा साइड है आज ये पीछे का मैंने ट्रॉ और यह पिज़े कंप तयार किया है जो लेंगे तरह से जोड लेंगे तो मारा यह दोनों साथ से सिलै कर लें तो देखिए मैंने में पैंट में लगना लगा कर तयार कर लिया है कि पीछे साइड और आगे साइड मैंने बेल्ट लगाया है इस तरह से देखिए बिल्कुल परफिक्षन के साथ इस तरह से बेल्ट तयार हो गया है आपको को यह वीडियो पसंद आया होगा और बेट लगाने का तरीका अच्छा लगा होगा और यह से वेडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं